नमस्कार, आप देख रहे हैं clean News UP और मैं हूँ नेहा आपके साथ। वक्त हो चला है उत्तर प्रदेश से जुड़ी कुछ खास खबरों का। खबरों से अपडेटेड रहने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। UP में सोमवार से खुलेंगे सभी स्कूल, कोरोना मामलों में कमी आने के बाद फैसला। उत्तर प्रदेश में कोरोना वायरस का कहर कम होने के बाद स्कूलों को खोले जाने का आदेश जारी किया गया है। सरकार द्वारा जारी किए गए आदेश के अनुसार प्रदेश के सभी स्कूल 14 फरवरी से खोल दिए जाएँगे। मालूम हो कि देश भर में पिछले दो सालों से कोरोना के खतरे को देखते हुए स्कूलों को समय समय पर बंद किया गया है। राज्य सरकार द्वारा जारी किए गए आदेश के अनुसार सोमवार 14 फरवरी से उत्तर प्रदेश के नर्सरी क्लास से सभी स्कूल खोल दिए जाएँगे। इससे पहले 7 फरवरी से प्रदेश के नौवीं से बारहवीं तक के स्कूलों को खोला गया था। साथ ही प्रदेश भर में कॉलेजों में भी ऑफलाइन कक्षाओं की शुरुआत की गई थी। अब सोमवार से प्रदेश के सभी स्कूलों में ऑफलाइन मोड से कक्षाएँ शुरू की जाएँगी। वहीं आदेश में प्रदेश के जिम को भी खोलने का फैसला किया गया है। हालाँकि स्विमिंग पूल, वाटर पार्क बंद रहेंगे। हाल ही में omicron के खतरे को देखते हुए प्रदेश की जिम, स्विमिंग पूल समेत तमाम गतिविधियों को बंद कर दिया गया था। इसके साथ ही सभी सरकारी व प्राइवेट दफ्तर भी पूरी उपस्थिति के साथ काम कर सकेंगे। CAA प्रदर्शनकारियों को भेजे वसूली नोटिस वापस लें, वरना हम रद्द कर देंगे UP सरकार को, SC की फटकार। नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ साल 2019 में प्रदर्शन करने वालों के खिलाफ UP सरकार ने हर्जाना वसूली के लिए नोटिस जारी किया था। अब इसे लेकर UP सरकार को सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई है। सुप्रीम कोर्ट के रवैये से नाराज़ सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि CAA विरोधी प्रदर्शनकारियों को भेजे गए वसूली नोटिस राज्य शासन वापस ले, वरना हम इसे रद्द कर देंगे। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को चेतावनी दी कि वो कानून के उल्लंघन के लिए शुरू की गई कार्यवाही को ही रद्द कर देगा। सुप्रीम कोर्ट अब इस मामले की सुनवाई 18 फरवरी को होगी। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के दौरान कहा कि दिसंबर 2019 से शुरू की गई कार्यवाही सुप्रीम कोर्ट की ओर से निर्धारित कानून के विपरीत थी, लिहाजा इसे बरकरार नहीं रखा जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने आरोपी की संपत्ति को कुर्क करने की कार्यवाही करने के बाद खुद एक शिकायतकर्ता, निर्णायक और अभियोजक की तरह काम किया है। CM Yogi बोले, भाजपा की फिर बनेगी सरकार, UP में विकास और बुलडोजर चलेंगे साथ साथ। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने न्यूज़ 18 से एक्सक्लूसिव बातचीत में कहा कि भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन की सरकार को जनता जनार्दन का आशीर्वाद है और एक बार फिर सूबे में सरकार बनेगी। इसके साथ उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व और उनके मार्गदर्शन में भाजपा ने प्रदेश में सुरक्षा की स्थिति बनाने, कानून का राज स्थापित करने और विकास कार्यों को आगे बढ़ाने का काम किया है। CM Yogi आदित्यनाथ ने कहा कि भाजपा ने अपराध और अपराधियों के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाने के साथ सुशासन के जिन मूल्यों की स्थापना की है उससे जनता खुश है। इस वजह से जनता का हमें भरपूर आशीर्वाद और सहयोग मिल रहा है। वहीं CM Yogi ने पहले चरण में कितनी मिलेगी के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि भाजपा 2014 लोकसभा चुनाव, 2017 विधानसभा चुनाव और 2019 के लोकसभा चुनाव का इतिहास फिर दोहराने जा रही है। इस बार भी जनता जनार्दन का खूब सपोर्ट मिल रहा है।
UP पुलिस के इकतालीस हज़ार चार सौ तैतालीस पदों पर निकली भर्ती। सरकारी नौकरी का सपना संजोए हुए युवाओं के लिए एक शानदार मौका है। जो लोग UP पुलिस में भर्ती होना चाहते हैं, उनके लिए नौकरी की अपार संभावनाएँ बन रही हैं। दरअसल UP पुलिस ने अपने विभिन्न विभागों में इकतालीस हज़ार चार सौ तिरालीस पदों पर भर्ती की घोषणा की है। अगर आप UP पुलिस भर्ती के तहत विभिन्न विभागों में निकली रिक्त नौकरियों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट UPPBPB.gov.in पर जाकर जारी नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और पदोन्नति बोर्ड ने इस संबंध में जानकारी अपलोड की है। UP पुलिस भर्ती बोर्ड के मुताबिक UP पुलिस एसआई भर्ती 2021 के लिए ऑनलाइन लिखित परीक्षा नवंबर दिसंबर 2021 में आयोजित हो चुकी है। इसकी आंसर की पर अभ्यर्थियों ने आपत्तियाँ मांगी जा चुकी हैं। इनका निरीक्षण कर डीवीपीएसटी कराए जाने के लिए बोर्ड स्तर पर कार्यवाही की जा रही है। सिनेमा हॉल, रेस्टोरेंट पूरी क्षमता के साथ खुलेंगे, स्विमिंग पूल बंद रहेंगे। जानिए UP की नई कोरोना गाइडलाइन। देश भर में कोरोना वायरस के केसों में भारी गिरावट देखने को मिली है। ऐसे में UP सरकार ने कोरोना को लेकर नई गाइडलाइन जारी कर दी है। इसके मुताबिक उत्तर प्रदेश में सोमवार यानी चौदह फरवरी से सभी स्कूल खुल जाएँगे। हालाँकि छात्रों को कोरोना नियमों का पालन करना होगा। UP में इस हफ़्ते नौवीं कक्षा से ऊपर के स्कूल और कॉलेज खोले गए हैं। अपर मुख्य सचिव गृह ने कोरोना को लेकर दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसके मुताबिक चौदह फरवरी से UP में पूरी क्षमता के साथ स्कूल खुलेंगे। इसके अलावा रेस्टोरेंट, होटल, सिनेमा हॉल पूरी क्षमता से खुलेंगे। जिम सेंटर को भी पहले की तरह खोलने के निर्देश दिए गए हैं। हालाँकि अभी स्विमिंग पूल, वाटर पार्क बंद रहेंगे। राज्य में सभी सरकारी दफ्तर पूरी उपस्थिति के साथ खुल सकेंगे। इसके अलावा निजी दफ्तर भी पूरी क्षमता के साथ खुलेंगे। हालाँकि सभी को कोरोना गाइडलाइंस का पालन करना होगा। UP के 80 लाख असंगठित श्रमिकों के लिए अच्छी खबर, होने जा रहा है एक हज़ार रुपए भरण पोषण भत्ते का भुगतान। उत्तर प्रदेश के असंगठित क्षेत्र के पंजीकृत श्रमिकों के लिए एक अच्छी खबर है। उन्हें अब फरवरी और मार्च के लिए भरण पोषण भत्ते के भुगतान का निर्देश दिया गया है। उत्तर प्रदेश असंगठित कर्मकार सामाजिक सुरक्षा बोर्ड के माध्यम से ई श्रम पोर्टल पर 31 दिसंबर 2021 तक पंजीकृत आठ लाख ग्यारह हज़ार चार सौ बासठ श्रमिकों को कोरोना की तीसरी लहर के दृष्टिगत भरण पोषण भत्ते की माह फरवरी की पाँच सौ रुपए की किस्त का भुगतान इसी महीने किया जाएगा। वहीं मार्च की पाँच सौ रुपए की किस्त का भुगतान दो मार्च तक करने का निर्देश दिया है। शासन की ओर से इस बारे में निर्णय लिए जाने के बाद अपर मुख्य सचिव सुरेश चंद्रा ने शुक्रवार को इस बारे में शासन आदेश जारी कर दिया है। उन्होंने सचिव उत्तर प्रदेश असंगठित कर्मकार सामाजिक सुरक्षा बोर्ड को श्रमिकों को भरण पोषण भत्ते का भुगतान के लिए तत्काल कार्यवाही करने के निर्देश दिए हैं। हिजाब विवाद पर CM Yogi की दो टूक, कहा, शरिया में नहीं, संविधान से चलेगा देश। कर्नाटक में हुए हिजाब विवाद की चर्चा जोरों पर है। इस बीच उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जी न्यूज़ को दिए एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में हिजाब विवाद पर कहा कि देश शरिया से नहीं, संविधान से चलेगा। उत्तर प्रदेश के CM Yogi आदित्यनाथ ने कहा कि देश की व्यवस्था संविधान से चलेगी, शरिया से नहीं। हर संस्था को अपना ड्रेस कोड तैयार करने का अधिकार है, संविधान के अनुरूप ही व्यवस्था चलेगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पहले फ़ेज़ के बाद विपक्ष का चेहरा मुरझा गया है। गर्मी शांत करने वाले अपने बयान पर CM Yogi ने कहा, जो लोग कैराना के पलायन के लिए दंगों के लिए जिम्मेदार थे, चुनाव की घोषणा के बाद बिलों से बाहर निकल आए थे, ये उनके लिए था। अपराध और अपराधियों के लिए सरकार ज़ीरो टॉलरेंस की नीति के साथ काम करेगी।
CM Yogi का दावा, अयोध्या की तरह करेंगे सारे तीर्थ धाम का विकास, जनता से कहा दोबारा बनाए सरकार। UP के कासगंज की चुनावी जनसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के साथ प्रचार करने पहुँचे CM Yogi आदित्यनाथ ने कासगंज की एक ऐसी मनोकामना पूरी करने का वादा किया, जिसका इंतज़ार यहाँ के हर किसी स्थानीय नागरिक को सैकड़ों वर्षों से था। शुक्रवार को आयोजित हुई इस जनसभा में कासगंज के पटियाली में प्रधानमंत्री modi और योगी आदित्यनाथ को देखने व सुनने पचास हज़ार से अधिक लोगों की भीड़ जमा थी। इस मौके पर मंच से CM Yogi ने कासगंज वासियों के लिए बड़े बड़े वादों की घोषणा की। WHO ने दी चेतावनी, रहे सतर्क, अभी खतरा टला नहीं है, omicron के बाद नए रूप में फिर आ सकता है कोरोना। कोरोना की तीसरी लहर भले ही कमज़ोर हो गई है, लेकिन विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने चेतावनी दी है कि अभी खतरा टला नहीं, कोविड 19 वायरस के नए वेरिएंट फिर से आ सकते हैं। इसे लेकर सावधान रहने की, क्योंकि वायरस का म्यूटेशन अभी जारी है। WHO की चीफ साइंटिस्ट सौम्या स्वामीनाथन ने शुक्रवार को कहा है कि अभी कोरोना खत्म नहीं हुआ है, इसे लेकर सतर्कता ज़रूरी है। इसके कई सारे अलग अलग म्यूटेशन देखे गए हैं, इसलिए कोरोना के नए वेरिएंट आने वाले दिनों में सामने आ सकते हैं। WHO की चीफ साइंटिस्ट सौम्या स्वामीनाथन की इस चेतावनी से पहले विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO Covid 19 की टेक्निकल हेड मारिया वैन ने भी चेतावनी दी थी कि omicron का डेल्टा कोरोना का कोई आखिरी वेरिएंट नहीं है। रेल यात्रियों के लिए गुड न्यूज़, 14 फरवरी से शुरू होने जा रही जरूरी सर्विस, लाखों लोगों को मिलेगा फ़ायदा। ट्रेन में यात्रा करने वाले रेल यात्रियों के लिए एक अच्छी खबर है। आगामी 14 फरवरी से आईआरसीटीसी द्वारा सभी ट्रेनों में खानपान की सुविधा बहाल होने जा रही है। अभी तक ट्रेनों में पके हुए भोजन की ये सुविधा महज 80 प्रतिशत ट्रेनों में ही बहाल हो पाई है। भारतीय रेलवे खानपान और पर्यटन निगम लिमिटेड रेल मंत्रालय का एक सार्वजनिक उपक्रम है, जो भारतीय रेल के यात्रियों को प्रीमियम सेवाएँ प्रदान करने में सबसे आगे रहा है। तो ये थी दिन भर की 10 बड़ी और अहम खबरें। खबरों से अपडेटेड रहने के लिए clean News UP को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और आप न्यूज कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएँ और वीडियो को लाइक भी करें।